अब हमारे साथ हैं मिस्टर शराफत खान जो की और्गनाइसर हैं रूट्स क्रिकेट अकाडमी प्लस अजमेर प्रेमेर लीग के तो मेरे कुछ कोश्चिंस हैं आप अप अपियल से क्या समझते हैं अपियल जो टौर्नॉमेंट है इसका प्लान हम पिछले तीन साल से कर रहे हैं हम तीन सालों से प्लान कर रहे हैं किस अल्गनाइसर अजमेर शरे में कराना जिससे हमारे अजमेर से भी कुछ प्लियर निकल के भार आएं क्योंकि क्या होता है कि किसी भी किरिगेटर उसको भार आने के लिए एक प्लेटफॉर्म की आउशकता होती है प्लेटफॉर्म की उसको एक ऐसा चाहिए जहां अच्छे ओनर्स अच्छे भामशा जो अजमेर शेर के हैं वो जुड़े तो यह सब चीजे एक एक तरह से एपील को फॉर्मेट बना के एपील के तरज के उपर हम लोगों ने प्लान किया कि जो शेर के जो बड़े बड़ी फर्म हैं उनको इससे जोड़ा जाए उसको इससे कनेक्ट किया जाए ताकि वो जो प्लेयर जो ओनर हैं वो डायरेक्टली जो प्लेयर्स उनकी टीम में हैं और जो सपोर्ट कर रहे हैं वो लायकली प्लेयर को सपोर्ट करें अब इसी तरह से ने अमने अजमेर के जो 8 honors, 8 teams बनाई, बड़े बड़े honors पकड़े अजमेर शहर के, उनके साथ मिलके काम किया, उनसे डिसकस किया कि ऐसा tournament करवाने जा रहे हैं, almost उन सब लोगों ने बहुत interest लिया, उसी का नतिया है कि आज हमने APL के auction कंप्लिट कराया है, प्लेड के इतना ल परदेश्चनगरें इन जो जन्द औरदाई है इन सब हमने आठ टीम से बनाई आठ टीम बनाने के बाद आठ जगों के ऑउनर्स हमने कैच किये उनको कैच करने के बाद पिछ किया है कि अप लोग इसमें इंट्रेस्ट लें तो इन्ट्रेस्ट लिए डेफिनेटली उसी का न करें हाँ तरह से और उनका मैस जेखने जो चंदवदा इस्टेडियम में हैं ज्यादा ज्यादा संक्या में मैस देखने पहुचें क्योंकि यह जो टॉनामेंट होने जा रहा है यह पूरा ऐपिल की तर्च के ऊपर होने जा रहा है इसके अंदर ओनर्स ने अपने-पने खिला आजमेर के आकोडिंग मानें, मान के वो आईपील में आगे बढ़े राजिस्तान से खेले, इंडिया से खेले, यह हमारा एपील टीम का उद्देश्च्य है, आगे से आगे बढ़े हैं, ओनर से उनको सपोर्ट करें, राजमेर की जनता इसको पूरी तरह से प्रमोट करें, ज इस चीजों को समझ पाएं कि एपील किसली हो रहा है, अजमेर प्रमेर लिग का उद्देश्च्य है, इसमें क्रिकेटर्स को अजमेर, जिले से हम चाहते हैं कोई क्रिकेटर इंडिया के लिए खेले, इस प्लियर को और आगे बढ़ा सकते हैं, राजिस्तान से, इंडिया से लोगों से approach कर रहे हैं जो cyrgu己्रेटर्स हैं उनको भुलाने कोशिच कर रहे हैं इसमें आये tournament को देखे हैं वह players को देखे हैं और उन players पर नजर जाएं कि किвет कि एकुलatic प्लेयर भी है कि होता है platform नहीं विलता tournament नहीं विलता तो players नजर में नहीं आ पाते हैं उन प्लेयर पे नजर जाए और उस प्लेयर के द्वारा वो प्लेयर आगे निकले हैं अजमेर में काफी talented players हैं जो किसी वज़े से या एक financial problem से या पॉलिटिकली problem से आगे नहीं खेल पाते हैं बहुत अच्छा talent है अजमेर शेयर के अंदर तो हम चाते हैं जनता से सपोर्ट करें और अजमेर का player आगे इंडिया के लिए APL खेले थैंक यू उनको कैसे solve किया आप बताना चाहेंगे प्राब्लम्स जो थी हमको सबसे बढ़ी problem सी financial problem जो थी यहां पर आ रही थी हमको यह था नहीं सा उमीद यह थोड़ा सा डर था कि टीमें लोग बाक चेस कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे टीमों को ले पाएंगे ने ले पाएंगे लेकिन उसके वलावा हमने एक प्लान तियार किया कि जो ओनर्स हैं उनको किस तरह से तैयार करना है उनको किस तरह से अप्रोच करना है उनका इसके अंदर इसको लेके उनका किस तरह से फाइदा है इस टूर्नामेंट को लेके किस तरह से वो अपने आपको ओनर्शिप में अपनी टीम को मान के आगे बढ़ेंगे जैसा कि आज जो आई पील में होता है मुंबई इंडियास मुंबई इंडियास की टीम में अम्मानी ने ले रखी है उसी तरह वो आज कितना बड़ा ब्रांड है तो उसी अप्रोच के तो शुरू में तो दिक्रत आई लगा कि त्यारपाश टीम में विखेंगी ऐसा लगा कि शाहिए टॉर्णामेंट हो पाएगा नहीं हो पाएगा अफिर भी हमने हाड नहीं मानी में हमारी टीम ने पुनित मेता ने रज्जे रंगनानी ने परद्यूमन सिंग ने इन सब ल लोग है अतुल भिया निरज भिया इन लोगों के डिव्यूस लिए जो और से उनको बताया चीज के बारे में कि एक्चुल में जो हम कराने जा रहे है उसका एम क्या है उद्देश्य क्या है लेकिन लास्ट के अंदर आके चीज के अंदर हमको सक्सेस मिला वो लोग समझ प अधिर शारुक खान के टीम है मुंबई इंडिया अमानी के टीम है तो वह वेसी वाली फेलिंग हम इन ओनर्स में लाना चाहरे है तो अपने आपको वह माने कि यार यह टीम मेरी है उसके वह ख्लैडियों को परमोट करें काफी तरह की प्रवलम साही लेकिन उसके अबराव जिससे आप APL के साथ असोशेट किया है खुद को क्या सोच के आपकी व्यूस के देखिए जब मेरे पास शराफत जी आये थे और पुनीद भाया आये यह दोनों आये तो इन दोनों ने मुझे का था कि भाया देख लीजिए आपको अच्छा लगेगा एक बार जोड़कर देखिए हमार इसे तो एक सेकंड के मेरे दिमाग में यह थॉट आया कि यार क्यूना हमको यह स्टैप लेना चाहिए एज ओनर क्यूना मैं इसमें घुसूं और इससे कितने यूवा अप्रीश्येट होंगे इससे किते यूवा जोड़ेंगे मेरे नीचे मैं कितने सारे जिनको मैं सपोर्ट कर रहा हूँ और यही सब सोचके कि हमारे अजमेर का नाम उपर बड़े और हमारी जो टीम है एक और चीज़ कहना चाहूंगा चंद्रवर्दाई स्टेडियम में यह मैचेज होंगे अजमेर की जनता को हाथ जोड के बिंती है कि आप जादा से जदा संख्या में पदारें और मैच का लुफ टाएं धन्यवाद and the matches will be held in the first week of June 2019. Please do come. Thank you. Thank you. Thank you. So now we have Mr. Gunjan Sharma with us who is Secretary District Cricket Association, a member of this association. So what are the objectives of APL? APL क्या है? APL की unique चीज़ अजमेर में पहली बार हो रही है. मतलब जो यह team organize कर जाए यह पहली बार हो रहा रहा है. यह सोच के बड़ी अच्छी बात है कि इसमें एक नया कंस्प्तिया रखा है कि अंडर 40, मतलब 40 प्लस भी खेलना है और अंडर 14 का भी एक तो 14 वाले लड़के के लिए सबसे अच्छी बात ही है कि जब वो सीनियर के साथ खेलेगा तो उसको कहींना के एक बैटर एक बैटर पुटी वित आस अंडर ही इस स्ट्रॉंग पिलर ऑफ क्रिकेट एन अजमेर और आप राजिसान क्रिकेट असोशियेशन से भी असोशियेटेड है आपके क्या व्यूस है अजमेर प्रेमेर लीग पे अजमेर के इथिहास में पहली बार हो रहा है है इस तरह का टूर्णमें और इस टूर्णमेंट को लेकर बच्चों में काफी उत्सा है और मैं फर्स जैसे इस टूर्णमेंट के जो ओफिशल से उनके साथ जुड़ावा हूँ और जो बच्चों का उत्सा था वो देखने बनता था करीब 300-300 बच्चे ट्रायल देने आए और लगबग 200-300 भाहर खेलना लेकिन किसी वज़े से वो खेल नहीं पाए मुझे बड़ा दुख है कि वो नहीं खेल पारें इस टूर्णमेंट में लेकिन अगली बार हम ध्यान रखेंगे ट्रायल को आयोजा को से मैं बात करूँगा ट्रायल को और बड़ा करेंगा हम ताकि इस बार 300 अगली बा सक्सेस होगा और लड़कों को एक नया प्लेटफार्म मिल रहा है जिस तरह IPL को खेल के हिंदुस्तान में ऐसी प्रतिवाएं सामने आगी जो इंडिया खेल रही है लड़के जो इसकूली बहुत थे वो जाके टेस्मेंच और वंडे और टी-20 खेलने लगे तो मुझे लग झाल